नमस्कार। The road to Delhi leads through Lucknow in 2019. जो लखनऊ जीतेगा वो दिल्ली पर राज करेगा। 2019 के चुनाव में ये लगभग तय है। हमारे साथ है अखिलेश यादव। अखिलेश जी, अभी हमने एक तस्वीर चलाई पीछे, आप साइकिल पर चल रहे हैं और आपके पीछे देखिए मायावती जी हैं। कभी सोचा था कि ऐसा दिन आएगा कि इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में एक ऐसी, ऐसी तस्वीर चलेगी, अखिलेश साइकिल पर, मायावती पीछे। बैक सीट ड्राइविंग कर रही है या आप पूरी तरह से स्टीयरिंग व्हील पर है?
देखिए, इस क्रिएटिविटी में मजा नहीं आया। इस क्रिएटिविटी में इसलिए मजा नहीं आया कि अगर हाथी चला रहा होता है साइकिल और साइकिल अपने आप चल रही होती तो कितना अच्छा लग रहा होता।
जी तो कौन चला कौन रहा है साइकिल?
हम दोनों मिलकर के चला रहे हैं, क्योंकि एक ज़माना था जब एक पहिए की भी साइकिल होती थी, लेकिन वो ज़माना लौटा नहीं आ सकता। अब तो दो पहियों की साइकिल है।
दो पहियों की साइकिल आप कह रहे हैं, लेकिन क्या वाकई आपके वर्कर, आपके सेना जो है वो भी ये मानती है, या ये केवल आप और मायावती जी के बीच में एक समझौता हुआ है जिसकी वजह से, क्योंकि आपको ये एक ऐसी लड़ाई हो गई है कि दूसरी तरफ है नरेंद्र मोदी और भाजपा, आपकी ये अस्तित्व की लड़ाई है, इसलिए आपको एक तरह से आना पड़ा, ये मजबूरी की का गठबंधन है।
देखिए, मैं ये कह रहा हूं, अगर आपने इस बात को देखा हो, फॉलो किया हो, कि ये संविधान बचाने की लड़ाई है यूपी में, और संविधान जो अधिकार देता है हमें, उन अधिकारों को बचाने की लड़ाई है, और ये विचारों का संगम है। ये कोई इसलिए नहीं कि मेरा अस्तित्व खत्म हो जाएगा, और अस्तित्व खत्म नहीं हो सकता है, क्योंकि प्रदेश के मुख्यमंत्री को किसने हराया था, उनकी सीट पे कौन हारा, डिप्टी सीएम कौन हारा, कैराना जहां से भारतीय जनता पार्टी ने नफरत की आग लगाई थी, उत्तर प्रदेश को जहां से उन्होंने समाज में, जाति में और धर्म में बांटा था, उस आग को बुझाने का काम अगर किसी ने किया है तो समाजवादी और बहुजन समाज पार्टी ने मिलकर के किया। तो ये संविधान बचाने का है, संविधान जो हमें अधिकार दे रहा है उसको बचाने की लड़ाई है।
ये
आप केवल इसको साइकिल मत समझें, या केवल आप क्योंकि क्रिएटिविटी में जो आपकी अच्छा लगा वो आपने दिखाया, हम तो कहते जो हमें अच्छा लगेगा वो हम दिखाएंगे।
ये संविधान बचाने की लड़ाई है।
ये बड़ी, ये, ये सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन ये विचारों का जो मेल है ये केवल एक वजह से है कि आप नरेंद्र मोदी जी से इस समय डरते हैं। ये, ये जो संविधान की बात छोड़िए, ये नरेंद्र मोदी को ए हराने की बात है।
देखिए, मैं ये समझता हूं कि आप हर चीज को पढ़ते होंगे और जितनी भी पॉलिटिकल हिस्ट्री में कुछ घटनाएं होंगी उनको बारे में आपने जरूर पढ़ा होगा। तो क्या डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी मिलकर के काम नहीं करना चाहते थे? क्या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने पत्र डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी को नहीं लिखा, या डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी ने पत्र का जवाब देकर कहा कि हाँ हम मिलेंगे, एक साथ होंगे? अगर वही राजनीतिक विरासत या लड़ाई को अगर हम आगे बढ़ाएं तो आप किसी से डराइए मत, ये बात मत कहिए कि डराने से हो रहा है। और
ये इतिहास बहुत लंबा है, आपने राम मनोहर लोहिया और नहीं नहीं एक मिनट, नहीं मैं बिल्कुल पढ़ता हूं राम मनोहर लोहिया और
क्यों नहीं आप पढ़ते हैं? आप आपको पढ़ना चाहिए। अगर नहीं, ये बात आप स्वीकार करें या ना करें, आपको स्वीकार करना चाहिए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया 1956 में, आप गूगल कर सकते हैं अगर बात गलत कह रहा हूं तो।
जी। सर, हम है 2019 में, बीच में गोमती नदी के बीच बहुत कुछ बदला है। 95 का गेस्ट हाउस इंसिडेंट लीजिए, मुलायम सिंह जी और मायावती के बीच में जो लगातार टकराव हुआ, बसपा और सपा के काडर के बीच में जो टकराव हुआ, आज आप कह रहे हैं कि विचारों की लड़ाई है, लोहिया और अंबेडकर साथ आ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जनता क्यों माने? जनता को मानना पड़ेगा ना, आप, आपके कहने से नहीं होगा, जनता क्या मानेगी? जो एवरेज, जो समाजवादी पार्टी का जो आम वर्कर है, बसपा का वर्कर है, वोटर है, वो क्यों मानेगा?
मैं फिर कहता हूं, मैं आदरणीय मायावती जी का धन्यवाद देता हूं, उन्हें बधाई देता हूं कि उन्होंने इस गठबंधन को स्वीकार किया। और वहीं जो बात आप गेस्ट हाउस की लड़ाई पर लेकर के जा रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी की भाषा है, ये गेस्ट हाउस की भाषा भारतीय जनता पार्टी की है।
जी,
वो याद दिला रहे हैं और वो अपना याद भूल गए।
मुलायम
सोचिए उनके कैबिनेट मंत्री ने कितना कुछ सुनाया उनको, क्या वो गठबंधन नहीं कर रहे? इसीलिए मैंने कहा कि विचारों का संगम है ये, उन ढाई लोगों को हटाने के लिए जिन्होंने देश को बर्बाद कर दिया। कभी आपने सोचा, आपने ये बात कही कि गोमती में बहुत पानी बह गया, आप ये क्यों नहीं कहते हो कि गंगा मां जिसने बुलाया था बीजेपी के लोगों को, वो कितनी गंदी हो गई?
कितनी गंदी हो गई उसको बताइए आप।
कहीं ना कहीं ये जो विचारों का संगम है, इसमें नेताजी भी शामिल है कि नहीं, कि ये केवल अखिलेश जी और मायावती जी के बीच में विचारों का संगम है?
देखिए, नेताजी इसीलिए नेताजी हैं कि वो भी शामिल हैं।
पर वो कहते तो कुछ और है, पार्लियामेंट में आके कहते हैं मोदी जी दूसरी तरफ बैठे हैं और वो कहते हैं मोदी जी को मैं चाहता हूं कि आपकी पांच साल आप, आप ही प्रधानमंत्री रहें। फिर जब लखनऊ में आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं उसके बाद वो कहते हैं मुझे नहीं लगता ये गठबंधन चल पाएगा। नेताजी और आपके बीच कोई लड़ाई है या ये विचारों की लड़ाई, किस तरह से देखते हैं?
देखिए, जिस इस, इस बार Lok Sabha में मैं नहीं था, पिछली बार तो Lok Sabha में मैं भी था नेताजी के साथ। और अगर आज का ज़माना ये है कि पुरानी बातें भूल गए हों, मैं तो कहता हूं कि वो आर्काइव्स में निकालिए स्पीच नेताजी की। क्या डॉक्टर, अ, मनमोहन सिंह जी को नहीं उन्होंने बधाई और आशीर्वाद दिया था, क्या वो वापस आ गए?
नहीं तो नेताजी सबको इसी तरह से आशीर्वाद देते हैं।
और फिर अच्छा, उनके, उनका आशीर्वाद मुझसे ज्यादा कौन जानता होगा कि वो ऐसा आशीर्वाद देंगे कि हम ही जानते हैं क्या होगा।
नहीं, ये नेताजी ने पूरी तरह से इस गठबंधन को आशीर्वाद दिया है या नहीं?
मैं उनका आशीर्वाद मैं जानता हूं, इसलिए आशीर्वाद पे अब चर्चा नहीं करूंगा।
शिवपाल यादव, ये परिवार जो है, चचा जी आप कहते हैं उनको, ये चचा किस तरफ जा रहे हैं? सुना जा रहा है कि वो सबके साथ समझौता करना चाहते हैं, किसी न किसी तरह से भतीजे को किस तरह से हराया जाए।
कम से कम भारतीय जनता पार्टी अब इस पे आरोप तो नहीं लगाएगी मुझ पर कि आपकी पार्टी में लोकतंत्र नहीं है, आपके परिवार में लोकतंत्र नहीं है। अगर उनके परिवार में ऐसा लोकतंत्र हो पार्टी में तो हमें बताएं और दिखाएं। कम से कम बीजेपी के लोग नहीं आरोप लगा सकते, अब लगा पाएंगे?
नहीं, पर क्या,
लोकतंत्र में सबको अधिकार है, आप पार्टी बना लें।
अरे मैं तो डिपॉजिट हार जाऊंगा, मुझ में वो छोड़िए, आप अपनी बात करिए।
भाई लोग,
समाजवाद में कहीं ना कहीं जो परिवारवाद का जो आरोप लगाया जा रहा था, कहीं ना कहीं क्या ये परिवार बिल्कुल बिखर गया है, बीजेपी उसका फायदा उठा रही है? कहीं ना कहीं शिवपाल यादव को जिस तरह से प्रमोट किया जा रहा है, क्या आप समझते हैं भाजपा उसे कर रही है या वो अपने आप कर रहे हैं?
आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए,
मैं तो नहीं हूं,
और इसलिए कंफ्यूज नहीं होइए, आप बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हो। आप एक तरफ तो परिवारवाद की बात कर रहे हो और दूसरी तरफ जब मैं डेमोक्रेसी की बात कर रहा हूं तो उसे भाग रहे हो आप। मैं ये कहता हूं बीजेपी का आरोप हम पे ये लगता है कि ये लोकतांत्रिक पार्टी नहीं है, परिवारवाद है इसमें। अच्छा, हमसे अच्छा लोकतंत्र किसका होगा? आप कंफ्यूज हो।
ये परिवार बिखर रहा है और उसका फायदा उठा रहा है।
आप मेरे परिवार की चिंता कर रहे हो, दूसरे परिवारों की भी चिंता करना। आप क्यों मेरे परिवार की चिंता कर रहे हैं?
अगर इनको मेरे परिवार की चिंता है तो इन्हें सबके परिवार की चिंता होनी चाहिए। अकेले मेरे परिवार की क्यों चिंता करते हैं आप? और फिर परिवार की परिभाषा क्या है ये बताइए मुझे आप, फिर मैं बात आगे बढ़ाऊंगा।
आप बताएं।
आप बताएं, आप परिवार की भाषा बताइए, परिभाषा क्या है? आप नहीं बताएंगे क्योंकि परिवार की परिभाषा नहीं बता सकते, तो बताइए।
नहीं नहीं, बिल्कुल बता सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। नहीं नहीं, सवाल यह है, आपने साइकिल पर मायावती जी को आपके साथ रखा है, अगर मैं कहूं कि साइकिल को और थोड़ा बढ़ाइए और उस पर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को भी रखिए, क्या कहीं ना कहीं क्या आप चाहते हैं कि एक Mahagathbandhan उत्तर प्रदेश में बने या नहीं?
देखिए, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, कांग्रेस पार्टी और क्षेत्रीय दल हमारे साथ हैं और एक गठबंधन बना है, इसमें किसी को शिकायत नहीं हो सकती।
नहीं, कहां है कांग्रेस, कहां है?
कांग्रेस पार्टी है,
आपने केवल उनको एक रायबरेली और अमेठी के अलावा कोई और सीट तो दी नहीं है। अड़ती
क्या वहां कांग्रेस नहीं है?
नहीं, मुझे यह बताइए, क्या आप उन दोस्त
मुझे ये बताइए, क्या कांग्रेस वहां नहीं है क्या?
बाकी उत्तर प्रदेश में अब वो आपके खिलाफ लड़ने जा रही है, प्रियंका गांधी को दायित्व दिया है पूर्व उत्तर प्रदेश का, ज्योतिरादित्य सिंधिया को पश्चिम उत्तर प्रदेश का दिया है। कहीं ना कहीं अगर आप वाकई लड़ना चाहते थे ये चुनाव तो Mahagathbandhan क्यों नहीं बना? किसके लिए आप किसको जिम्मेदार ठहराते हैं इसके लिए?
ये भी Mahagathbandhan है, इसमें समाजवादी बहुजन समाज पार्टी है, समाजवादी पार्टी है, आरएलडी है, कांग्रेस है और निषाद पार्टी भी जो नई पार्टी है उसको भी लिया हमने शामिल। औरों का साथ ले रहे हैं, अभी तो डिक्लेयर नहीं हुए पूरी सीटें, तो ये क्यों नहीं है Mahagathbandhan, ये बताइए हमें आप।
क्योंकि साफ है कि
और जहां तक बात आप कांग्रेस पार्टी की कर रहे हैं, तो कांग्रेस पार्टी को मैं तो ये कहता, मैं कोई सुझाव नहीं दे सकता राष्ट्रीय पार्टी को, मैं किसी दल को सुझाव नहीं दे सकता, मैं तो अपने दल का ख्याल कर सकता हूं।
जी।
लेकिन जितनी सीटें कांग्रेस यहां जीतना चाहती है, अगर वो झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और यू ये दिल्ली में तय करे तो शायद ज्यादा सीट जीत जाएंगे। और फिर प्रियंका गांधी जी तो बड़ी नेता हैं उनकी पार्टी की, कितनी बड़ी नेता हैं, पूरे देश में जा सकती हैं। ये क्या बात हुई? आप Mahagathbandhan को गठबंधन ही बोलेंगे, आप क्यों नहीं बता रहे ये Mahagathbandhan है? इतने दल किसके पास हैं बीजेपी के अलावा, ये बताइए। बीजेपी के अलावा किसके पास इतने दल हैं एक साथ? बीजेपी कंपटीशन में हमारे
मैं आपको
दलों को जोड़ने में।
आज इस फोरम के सामने साफ बताइए, 2017 का चुनाव आपने कांग्रेस और राहुल गांधी के साथ लड़ा था, बड़े-बड़े पोस्टर लगे थे, यूपी को ये साथ पसंद है, आप और राहुल साथ में। क्या हुआ? कहीं ना कहीं क्या ये सच्चाई है कि आप और राहुल गांधी के बीच में जो संपर्क था वो टूट गया उस चुनाव के बाद? आप लगातार उनको फोन भी करते रहे, जो उपचुनाव हुए पिछले साल उन्होंने फोन उठाया नहीं।
इन, इन बातों का कोई मतलब नहीं है। ये बात, हालांकि वो हिंदी में कहावत होती है कि चंडू खाने की गप है, किसने फ़ोन उठाया नहीं उठाया, ये बात भूल जाइए आप। ये गठबंधन है और गठबंधन के साथ हैं वो।
ये कैसा गठबंधन है? अगर कांग्रेस आपके खिलाफ लड़ती है कुछ सीटों में और आप कह रहे हैं मुझे कि ये गठबंधन है, आप साफ क्यों नहीं कहते कि आज की तारीख में आप तैयार हैं राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के साथ बातचीत, प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ बातचीत करने के लिए, ताकि ये एक परफेक्ट अलायंस बने?
देखो, यूपी को हाथ भी पसंद है और यूपी को हाथी भी पसंद है, कहाँ अलग हैं? आप क्यों नहीं देख रहे हो हमारी नज़र से? आप अपनी नज़र से देखते हो हर चीज़ को, क्योंकि यहाँ गलती आपकी भी नहीं है, क्योंकि कैमरा आपके पास है, वही दिखाते रहते हो तो वही दुनिया देखती है।
आजकल आप मीडिया के बड़े खिलाफ बन गए हो।
नहीं, ये नहीं हूं मैं,
नहीं नहीं, मैं देख रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ दिनों पहले आप कह रहे थे मीडिया पूरी बिकी हुई है।
नहीं हूं, नहीं हूं,
मैं
नहीं, मैंने कहा अगर ये शब्द आप बता दें मुझे बिके हुआ है, मैंने नहीं कहा होगा, नहीं।
नहीं, आपने ये कहा था कि मीडिया भाजपा की तरफ से बात कर रही है।
हाँ, ये मैं कहता हूं क्योंकि एक गांव का आदमी हमसे पूछता है कि आप टीवी पे क्यों नहीं आते हो, मैं उसको क्या जवाब दूं, आप बताइए मुझे।
हाँ, अरे आज तक पर आप लगातार आते हो, या आज तक के एडिटर यहां बैठे हैं सुप्रियो प्रसाद, उनसे पूछते हैं। आप, आप जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो, मायावती और आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लगातार दिन भर चला, चलता रहा।
अच्छा,
आप कुछ न्यूज बनाइए, आप आएंगे टीवी पर।
अरे पिछले, पिछले कुछ दिनों से दो ही लोग दिखाई दे रहे हैं केवल टीवी पर। अभी नहीं, ये बात, ये घटना जो हुई वो अलग बात है, वो उस पे कोई मुझे अदरवाइज ना ले ले और समझ ले। उससे पहले कहीं से आइए, कोई चैनल ऑन करिए, दो ही लोग दिखाई दे रहे हैं उस पर।
कौन दो?
अब वो मैं क्या जानूं, वो आप टीवी देखिए, उसके लिए तो टीवी देखना पड़ेगा। हाँ, ये जरूर मैंने कहा कि अगर समाज को, देश को बदलना चाहते हो तो टीवी देखना कम कर दो। नहीं, नेटफ्लिक्स देखिए,
आप टीवी चैनल पर आकर कह रहे हो कि टीवी देखना कम देखिए, ठीक है, कम देखिए, और देखिए तो आज तक जरूर देखिएगा, इंडिया टुडे जरूर देखिएगा।
नहीं कम देखिए। ये, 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 ये मैं तारीफ कर चुका हूं कल, अभी थोड़ी देर पहले।
अच्छा, ये मुझे बताइए अखिलेश जी, कल तक लग रहा था कि यूपी का चुनाव गणित पर लड़ा जाएगा, सपा बसपा का वोट जो है करीब बयालीस परसेंट अगर हम 2014 का चुनाव ले, भाजपा का भी वोट बयालीस परसेंट। अब एक नया फैक्टर आ गया है, पुलवामा। उसके बाद जो एक तरह से देशभक्ति का एक एक इमोशनल अपील बन रहा है, हमारे जो सैनिक मरे उससे ज़्यादातर उत्तर प्रदेश से थे। क्या आप समझते हैं इसका राजनीति पर असर होगा? उत्तर प्रदेश की राजनीति पर असर हो रहा है?
आ, मैं समझता हूं मुद्दे अभी भी वही हैं ज़मीन पर। ये सही है कि देश को दुख पहुंचा है, जनता दुखी रही, और जो हमारे वीर जवानों ने करके दिखाया या जो हुआ है उसमें देश एक साथ है, कोई पॉलिटिक्स नहीं है। लेकिन वो देश के सम्मान की बात है, देश एक है। लेकिन जब सवाल मुद्दों के आएंगे, आप किसान, वही किसान पूछेगा कि आपने ये कहा था कि आय दोगुनी हो जाएगी, आपने तो बोरी से पांच किलो डीएपी और यूरिया निकाल दिया आपने। कितने लोग जानते होंगे कि पिछले एक डेढ़ साल से यूरिया और डीएपी पांच किलो कम मिल रहा है किसान को, और वही पैसा आप दे रहे हो। आज सुनने में आया कि वो पैसा ही नहीं अकाउंट में पहुंचा है। नौजवान कितना बेरोजगार है, आप देखिए गांव में नब्बे परसेंट बेरोजगार हैं, नब्बे परसेंट से ज्यादा नौजवान बेरोजगार, वो मुद्दे कहां जाएंगे? आपने कुछ सड़क बनाई हो, आफ्टर ऑल मार्केटिंग ब्रांडिंग है, उसका असर पड़ता है। लेकिन यहां हमारे बुद्धिजीवी लोग बैठे हैं, अगर प्रोडक्ट खराब है तो क्या करेगी मार्केटिंग और क्या करेगी ब्रांडिंग?
नहीं नहीं, ये आप कह रहे हैं कि प्रोडक्ट खराब प्रोडक्ट खराब है, मार्केटिंग अच्छी है, लेकिन यही आपने कहा था 2017 में एक तरह से, और तब भाजपा को तीन चौथाई जीत मिली थी, 300 से ज्यादा सीटें मिली थी, वो भी सर्जिकल स्ट्राइक्स के तीन चार महीने बाद, डीमोनेटाइजेशन के बाद। मैं आपसे पूछ रहा हूं 2017 और 2019 में फर्क क्या है? तब भी मार्केटिंग हुआ करती थी, तब भी आप कहते थे प्रोडक्ट खराब है लेकिन मार्केटिंग अच्छी है।
2017 में भारतीय जनता पार्टी खासकर उत्तर प्रदेश में बहकाती रही, लोगों को बहकाया, लोगों से कहा कि सब यादव नौकरी पा गए हैं। अभी रिजल्ट आया, अभी अभी रिजल्ट आया है। हम तो इतने, हम तो बोल भी नहीं सकते किसी के खिलाफ। आप बताइए रिजल्ट क्या था, कहां था सबका साथ सबका विकास? और कल एक और रिजल्ट आया, कहां गया सबका साथ सबका विकास? आप यूनिवर्सिटियों में भर्ती देखिए, कौन लोगों को नौकरी मिल रही है। इसीलिए मैंने कहा कि संविधान बचाने का और संविधान जो हमें अधिकार देता है उनके बचाने का चुनाव है। और दो शपथ लिए हुए बैठे लोग न जाने क्या कर रहे हैं। दो दो शपथ लिए हुए वाले लोग वो भूल जाते हैं कि संविधान से कब काम करना है, वो कभी-कभी दूसरी शपथ लिए उसके तहत काम करने लगते हैं।
लेकिन असली मुद्दे, आपने कहा कि असली मुद्दे कुछ अलग हैं, असली मुद्दे केवल मार्केटिंग से नहीं किए जाते, असली मुद्दे क्या है? आप केवल बार-बार संविधान बचाने की बात करते हैं, आपके राज्य में असली मुद्दे क्या है?
मैं, मैं ये कहता हूं,
जब योगी आदित्यनाथ जिस तरह से अपनी राजनीति कर रहे हैं, क्या योगी आदित्यनाथ एक तरह से आपके नंबर वन दुश्मन है, या उन्हें टारगेट करने की आप कोशिश कर रहे हैं या मोदी जी को?
देखिए हमारा कोई दुश्मन नहीं है, हमें तो खुशी है कि हमारे प्रदेश के एक मुख्यमंत्री बाबा हैं, ये हमारे लिए सम्मान की बात है और उनसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। जैसे नवरात हो तो आप खा सकते हैं, और अगर आपको बंदर भगाने हैं तो कहीं आप हनुमान चालीसा पढ़ लीजिए, और फिर हनुमान जी की जाति बता दी, बताओ कितने लोगों ने जाति बताई। और सोचो यही बात अगर मैं कह देता कि हनुमान हमारी जाति के हैं तब क्या होता हमारा। तो हम तो चाहते हैं कि हमारे बाबा मुख्यमंत्री बने रहे हैं, उन्हीं से तो आशीर्वाद मिलेगा। हम उनके खिलाफ नहीं है, ना दुश्मन है। और सुनिए, उत्तर प्रदेश आलू पैदा करता है। आपकी सरकार ने कहा, सरकार बनते ही कहा आलू कि हम आलू की कीमत दिलाएँगे। बताओ एक किसान हमें ला दो, अगर सरकार ने एक किलो आलू खरीदा हो तो बता दीजिए हमें। अभी रुक जाइए। सरकार ने ये कहा, सरकार ने ये कहा कि सरकार ने ये कहा कि सरकार ने कहा कि हम चौदह दिन के अंदर गन्ने का भुगतान कर देंगे, चौदह दिन के अंदर भुगतान कर देंगे।
मैं रुक गया।
मैं जानना चाहता हूं उत्तर प्रदेश के कितने किसानों का भुगतान हुआ है? आपने कहा कि खरीद लेंगे, बताओ धान कहां खरीदा गया है? आप किस फसल की बात करना चाहते हैं? आए प्रधानमंत्री जी आए थे इन्वेस्टमेंट मीट में, उन्होंने कहा कि देखो कन्नौज का इत्र कितना अच्छा है। मैं गया था ग्रासे, मैं परफ्यूमरी का काम कर रहा था, मैंने कहा कि ये कन्नौज के लोगों के लिए परफ्यूमरी का काम करेंगे, लेकिन हमारे बाबा मुख्यमंत्री ने परफ्यूमरी का काम रोक दिया। आज सोचिए परफ्यूमरी का कितना बड़ा मार्केट है। क्या हमारे कन्नौज के लोगों का इत्र नहीं जा सकता वहां? क्या वहां के रोज का एसेंस नहीं जा सकता? किसने रोका आखिरकार? और इस हाईवे के किनारे रुंगीज की, की तरह हम मंडियां बना रहे थे, एक सौ सौ एकड़ की मंडियां बना रहे थे, एक्सप्रेसवे के किनारे सौ सौ एकड़ की मंडियां बन रही थी, काम रोक दिया। और केवल केवल एक काम चलने दिया, वो भी मैं बता दूं आपको। आम की मंडी बन रही थी मलियाबाद में, वो काम रोक दिया मुख्यमंत्री जी ने। आलू की मंडी बन रही थी कन्नौज में, वो काम रोक दिया। मैनपुरी में बन रही थी मंडी अनाज की और सब्जियों की, वो काम रोक दिया। केवल एक काम होने दिया नोएडा, ग्रेटर नोएडा में, जो बाबा रामदेव जी को हमने 500 एकड़ जमीन दी थी, केवल वो काम होने दिया, बाकी पूरी की पूरी मंडी गाजीपुर और बलिया तक काम रोक दिया।
क्या कभी खबर बनेगी ये?
बिल्कुल बनेगी, आप लाइव हैं, खबर तो जरूर बनेगी। लेकिन मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, आप कह रहे हैं कि आप काम कर रहे थे 2017 तक, लेकिन आप हारे कहीं ना कहीं, या तो आपका जो काम है वो जनता तक पहुंच नहीं पाया। दूसरी तरफ अमित शाह और बीजेपी कहते हैं 22 करोड़ लोगों को फायदा हुआ है हमारे अलग-अलग स्कीम, उज्ज्वला स्कीम हो, आवास योजना हो, और खास करके उन्होंने उत्तर प्रदेश का बार-बार जिक्र किया है। पूर्व उत्तर प्रदेश वो कहते हैं जो बिल्कुल पिछड़ा हुआ था, वहां हम सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। क्या ये सब जुमलेबाजी है? क्या कहीं ना कहीं जब जनता उन्हें वोट देती है आप उसे कहेंगे कि जनता केवल मार्केटिंग के बहकावे में आ रही है?
देखिए, मैं नहीं कहा जुमलेबाजी। हाँ, मैं स्वीकार करता हूं जो आप कह रहे हैं वह जुमलेबाजी थी उनकी, वो जुमलेबाजी है।
क्या आवास योजना, उज्ज्वला योजना, इसका कोई फायदा नहीं हुआ है?
बताइए कैसा शौचालय बनाया इन्होंने? बीजेपी की बात शौचालय से शुरू होती है, शौचालय पे ही खत्म हो जाती है। और कांग्रेस की शौचालय बनाने में और बीजेपी के शौचालय में क्या फर्क है? कांग्रेस शौचालय जो बना रही थी वो एक गड्ढे का शौचालय बना रही थी, भारतीय जनता पार्टी जो शौचालय बना रही है वो दो गड्ढे का शौचालय बना रही है। और ना कांग्रेस ने पानी दिया शौचालय में, ना भारतीय जनता पार्टी ने दिया पानी में शौचालय। क्या दिया पानी बताइए आप? अगर कहीं शौचालय में पानी दिया हो सरकार ने तो बताइए हमें, आप हमें बताइए ना। और फिर और फिर अभी रुक जाइए,
सरकार, यूपी सरकार कहती है जो लॉ एंड ऑर्डर जो समाजवादी पार्टी के जमाने में वो कह रहे हैं बिल्कुल खत्म हो चुकी थी, योगी आदित्यनाथ ने उसे मजबूत किया है। आप आज हंस रहे हैं योगी आदित्यनाथ के हर बात पर, नरेंद्र मोदी की हर बात पर।
मैं नहीं, मैं नहीं हंस रहा।
जब आप विपक्ष में होते बड़ा आसान होता है सरकार की आलोचना करना, जब आप खुद सरकार में थे यही सवाल आप पर पूछे जाते थे।
आपने, आपने अभी तो मैंने केवल शौचालय की बात कही थी, आवाज की बात नहीं हुई।
जी।
समाजवादी लोगों ने आवाज दिए और आवाज जो दिए वो दो कमरे के दिए, बरामदे के दिए, किचन बाथरूम, एलईडी दिए उसमें दो कमरों में, फैन दिया, छत पर ए, ए, आपके सोलर पैनल दिया जिससे उसको बिजली ना लगानी पड़े। और मुझे याद है कि उस समय पूर्व राष्ट्रपति कलाम साहब ने कहा कि वो चाहते हैं कि गांव आप ऐसा करिए कि माइक्रो ग्रिड से चला दीजिए। तो मैंने उनसे कहा कलाम साहब से कि सर अगर आप मुझे मौका दें दो महीने का, मैं ये गांव पूरा तैयार कर दूंगा। और मैंने वो गांव, दो गांव माइक्रो ग्रिड पर आज भी सोलर पैनल से 24 घंटे बिजली मिल रही है। पूरा का पूरा पंप, पूरा का पूरा चक्की, गांव की सब सुविधाएं मिली और गांव के लोगों को एक, एक भी बिल नहीं देना पड़ रहा है। तो मैं ये कहना चाहता हूं, जब हमारा काम नहीं बोला तो भारतीय जनता पार्टी का काम कैसे बोलेगा, ये बताओ आप। और फिर जो भारतीय जनता पार्टी ने किया उन्हीं का था फार्मूला हमने सीख लिया और उन्हीं पे हमने लगा दिया, इसीलिए तो हार रहे हैं वो लोग।
आप मुझे बताइए, 80 सीटों में कितनी सीटें आएंगी समाजवादी पार्टी, बसपा?
मैं नहीं बताऊंगा कि बीजेपी के लोग जान जाएंगे, और मैं देख रहा हूं कि टेलीप्रॉम्प्टर लगा है, इसका मतलब सब जान जाएंगे।
नहीं नहीं, उसमें कुछ दिनों पहले बीजेपी के नेताओं ने कहा कि अखिलेश बड़ी भूल कर रहे हैं, मायावती जी का कोई, मायावती जी का तो कोई वोट है नहीं, वो वोट कम होता जा रहा है।
टेलीप्रॉम्प्टर,
आप मुझे बताइए अखिलेश जी, कितनी सीटें आएगी?
अच्छा अच्छा, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि बीजेपी जान जाएगी, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि बीजेपी हारेगी, और इसलिए नहीं हारेगी, इसलिए हारेगी कि जमीन पर उन्होंने काम नहीं किया है।
लेकिन जी,
जो सिलेंडर दिए फिर वो बात जान जाएंगे, कोई भराने नहीं जा रहा क्योंकि महंगा कर दिया। आप जानकारी करिए ना, ये सब सरकारी रिपोर्ट है और सरकारी रिपोर्ट ये कहती है कि सत्तर परसेंट से ज्यादा लोगों ने दोबारा सिलेंडर नहीं भराए
आप नहीं मानते कि नरेंद्र मोदी जी आज की तारीख में देश के सबसे लोकप्रिय नेता है, ये चुनाव लड़ा जाएगा नरेंद्र मोदी के नाम पर?
और शौचालय में पानी नहीं है।
आप नहीं नहीं एक मिनट, वो उनका कहना है मजबूत सरकार, दूसरी तरफ महामिलावट सरकार।
ऐसे तो, तो चलिए, हम महामिलावट हैं, आप तमिलनाडु से लेकर के नॉर्थ ईस्ट तक मिलावट कर रहे हो तो आपको क्या कहेंगे हम? हम तो केवल उत्तर प्रदेश की मिलावट है, जान लो, मान लो। आप अपना नाम दीजिए हमें, या आप हमें बता दीजिए, वही बोलने लगे हम उन्हें भी। तमिलनाडु में कितनी सीटें मिली उन्हें? समझौता किया, कितनी सीटें मिली उन्हें? आप बताइए कितनी सीटें मिली हैं? नहीं, पांच मिली शायद।
चार, चार, एक कम कर दिए, चार मिली है। लेकिन ये फिर भी स, सवाल उत्तर नहीं नहीं, सवाल उत्तर प्रदेश का है, क्योंकि पिछले, पिछले 2014 चुनाव में बीजेपी को वहां 73 सीटें मिली थी।
तो अगर, अगर वो मिलावट कर रहे हैं, वो नहीं मिलावट कर रहे हैं। और देखिए,
आज भी, कल भी अमित शाह इसी प्रोग्राम पर आए थे और कहा था मुझे एक सीट ज्यादा मिलेगी, 74 मिलेंगे इस बार।
तो उन्हें आप बता दीजिए सत्तर बची हैं, तिहत्तर नहीं हैं, और अभी चुनाव नहीं हुए हैं।
कितने मिलेगी?
मैं नहीं बताऊंगा,
इसलिए मैं पूछ रहा हूं कि जब तक
मैं ये बता रहा हूं कि देश को, देश को नया प्रधानमंत्री मिलने जा रहा है, वो इतना मैं बता सकता हूं।
किस तरह की सरकार आप देख रहे हैं,
इससे ज्यादा मेरी जानकारी नहीं है कि मैं कितनी सीटें ला रहा हूं।
देश को नया प्रधानमंत्री मिलने जा रहा है, कांग्रेस का प्रधानमंत्री या किसी क्षेत्रीय दल का?
देखिए, पिछली अगर हम पंद्रह साल देखें तो लगातार कोalition ही सरकारें बन रही हैं। और मुझसे मैं कहूं ये बात नहीं, ये सब जानते हैं। क्या कांग्रेस की दस साल कोalition सरकार नहीं थी? क्या आज जो सरकार चल रही है कितने दल हैं इनके साथ? आप बताइए कितने दल हैं यूपी में, बताइए कितने दल हैं साथ। सोचो यूपी के छोटे दल, उनको मनाने के लिए कितना समय जा रहा है नेशनल पार्टी का।
लेकिन ये बताइए अखिलेश जी, आप एक तरफ से कहते हैं कि ये संविधान बचाने की लड़ाई है, मध्य प्रदेश में बसपा और सपा कांग्रेस के खिलाफ लड़ने जा रहा है, राजस्थान में जा रहा है, महाराष्ट्र में शायद आप अकेले लड़ेंगे। ये किस तरह का गठबंधन है कि कहीं आप उत्तर प्रदेश में कहते हैं हम साथ साथ हैं, मध्य प्रदेश में नहीं है, राजस्थान में नहीं है। लोग फिर सवाल पूछ, पूछेंगे, कोई ये जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कुछ तो बताइए जिस पर ये सरकार चलेगी आपकी, ये कोलिशन सरकार जो है।
क्या ये गठबंधन की सरकार नहीं है? क्या इससे पहले दो सरकारें नहीं, वो गठबंधन की नहीं थी? और हमारा ट्रैक रिकॉर्ड देखिए ना, क्या नहीं काम किया हम लोगों ने। तो इसलिए ये मत कहिए कि हम काम नहीं कर सकते हैं। हम ये कहते हैं कि सपा और बसपा ने जितना अच्छे काम किए हैं, आप बीजेपी बताए कि पाँच साल में कौन सा काम किया उन्होंने, एक काम बताएँ हमें।
आप और मायावती जी ने जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तब जब सवाल पूछा गया आपको कि मुख्य प्रधानमंत्री अगला कौन बनेगा, तो आपने कहीं ना कहीं इशारों ही इशारों में कहा उत्तर प्रदेश से प्रधानमंत्री आएगा, और फिर मायावती जी की तरफ देखा। तो क्या आप समझते हैं मायावती जी बन सकती है या आप खुद बनना चाहते हैं?
जहाँ से बात आपने शुरू की, आपने कहा कि उत्तर प्रदेश हमेशा प्रधानमंत्री देता है, तभी तो देखिए कौन लड़ने आया उत्तर प्रदेश से। तो हमें तो खुशी होगी कि उत्तर प्रदेश का प्रधानमंत्री बने कोई।
मोदी जी भी उत्तर प्रदेश से हैं, वाराणसी से लड़ते हैं,
वो आए हैं उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के नहीं हैं,
उत्तर प्रदेश से ही प्रधानमंत्री आएगा, उत्तर प्रदेश से ही प्रधानमंत्री आएगा।
उत्तर प्रदेश के नहीं हैं, ये मत मानिए। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि वो उत्तर प्रदेश देता है प्रधानमंत्री, और जिसको बनना है प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश आइए, हम भी स्वागत करते हैं। उसमें क्या है, उत्तर प्रदेश के नहीं हैं, ये आप करेक्ट कर दीजिए।
मायावती जी बनेगी, अखिलेश जी बनना चाहते हैं, राहुल गांधी बनेंगे या कोई और?
मैं अपना कह सकता हूँ कि मैं नहीं बनना चाहता,
आप क्या बनना चाहते हैं?
मैं बनाना चाहता हूँ।
अरे वाह, ये आपने बड़ी बात कह दी, आप किंग मेकर बनना चाहते हैं।
नहीं, किंग मेकर भी नहीं।
नहीं, किंग बनाना चाहते हैं आपने कहा, यानी किंग मेकर।
अरे किंग तो थोड़ा बुजुर्गदार होता है,
तो किस तरह से
हम तो नए हैं, कुछ नहीं जानते, हम तो केवल बनाना जानते हैं।
आप वाकई समझते हैं कि आज की तारीख में ये एक Mahagathbandhan की सरकार बन सकती है और आपकी एक अहम भूमिका उसमें बन सकती है? सभी जो क्षेत्रीय दल है, एंटी बीजेपी दल एक साथ आकर कांग्रेस का साथ आप लेंगे? आपने तो कहा है आज साहब कि कांग्रेस आपके गठबंधन में है।
पिछले पंद्रह साल से और पिछले कई बार देश के लोकतंत्र ने नया प्रधानमंत्री दिया है, गठबंधन की अच्छी सरकारें चली हैं, उनके परफॉर्मेंस अच्छी रही है। तो मुझे उम्मीद है, क्योंकि बंगाल में आपने देखा था आदरणीय ममता जी ने कितना अच्छा कार्यक्रम किया, देश के सब नेता थे, सब मौजूद थे, तो देश तैयार हो रहा है और जो भूमिका उत्तर प्रदेश को निभानी है उसके लिए उत्तर प्रदेश तैयार है, क्योंकि किसान, गरीब, नौजवान इंतजार कर रहा है। क्या नौजवानों के सपने तोड़ दिए? क्या नौकरी मिली उनको? क्या रोजगार मिला है? कितने करोड़ नौकरी की बात की थी।
पुलवामा ने नैरेटिव बदल दिया है,
लेकिन हमें दुख है कि उत्तर प्रदेश के सबसे ज्यादा लोग शहीद हुए हैं और दूसरे प्रदेश उन शहीद परिवारों को एक एक करोड़ रुपए मदद कर रहा है, और हमारा उत्तर प्रदेश इतना बड़ा जहां से प्रधानमंत्री आते हैं, क्या एक एक करोड़ नहीं मदद कर सकते उन परिवारों की? क्यों नहीं कर रहे मदद? जब मध्य प्रदेश जैसा छोटा स्टेट, बजट भी छोटा है, ये तो दावा करते हैं कि सबसे बड़ा बजट हमारा है। अरे ऐसे बजट का क्या फायदा जो शहीद के परिवारों को एक करोड़ नहीं मदद कर पा रहे हो आप। हम तो गए उनसे मिलने, परिवारों से, हमने देखा है उनका दुख।
आपकी सेना पूरी आज आई है, ताली मैं ये क्या है?
अगर, अगर ये मेरी सेना है तो ये किसकी सेना है ये भी बता दो मुझे। और देखो सेना में कुछ ऐसे लोग हैं मैं नाम नहीं बता सकता है, वो मेरे ही हैं, वो आपके नहीं हैं।
<laughs> आखिरी सवाल, पांच छह साल पहले 2012 की बात है, आपको मैं जब मिला था, आप तब मुख्यमंत्री भी नहीं हुए थे, आपके साथ कैंपेन पर गया था, आप बोलते बहुत कम थे। आज मैं देख रहा हूं आप बिल्कुल नवजोत सिंह सिद्धू बन गए हैं। ये, ये क्या फर्क आ गया अखिलेश जी?
मैं आपको बता दूं,
वो पुराने अखिलेश बिल्कुल आप, आपसे एक, एक बहुत कम बोलते थे, अब तो आप पूरी तरह से, आपकी भी छाती बढ़ रही है लगता है।
देखिए अब जितनी बड़ी छाती होगी वो तो कुंभ के स्नान में देख ली सबने।
<laughs>
और फिर जहां तक चुनाव की बात करूं मैं,
जी। <laughs>
जहां तक चुनाव की बात है कि मैं कितना बोलता था, मुझे याद है जब मैं पहली बार नॉमिनेशन करने गया, मेरी शादी हुई थी, क्योंकि आपका वो बंद हो गया, शायद ये लाइव नहीं होगा, फिर भी मैं बोल देता हूं। मेरी शादी हुई थी, आदरणीय जनेश्वर मिश्र जी ने और आदरणीय आजम खान साहब ने कहा कि आपको चुनाव लड़ना है, और मैं बोलना नहीं जानता था वहां। जनेश्वर मिश्र जी ने जो भाषण दिया और आदरणीय आजम खान साहब ने जो भाषण दिया, उन्होंने कहा कि टीपू को सुल्तान बना दो, और गली गली में नौजवानों ने वही नारा दिया और उसी की वजह से मैं चुनाव जीत गया था वहां पर। तो हम तो भाषण भी नहीं जानते थे पहले चुनाव में, लेकिन अब तो बहुत चुनाव लड़ लिया। जैसा आपने कहा कि गोमती में बहुत पानी बह गया, गंगा में भी बहुत पानी बह गया। गंगा मां अभी भी इंतजार कर रही है कि कौन उसको साफ करेगा। शायद उत्तर प्रदेश के अलावा कोई नहीं साफ कर सकता है, उत्तर प्रदेश के लोग ही उसको साफ करेंगे।
अखिलेश यादव, आपने बहुत कुछ बोल दिया उस एक वाक्य में कि गंगा को साफ करने वाला उत्तर प्रदेश का ही नागरिक हो सकता है।
किसमें? क्योंकि उत्तर प्रदेश में बहती है।
मोदी जी और नितिन, मोदी जी और नितिन गडकरी जी ने कहा है कि वो करेंगे, वो हमारे स्पॉन्सर भी हैं नमामि गंगे।
अजस नहीं नहीं, गलत बात। नमा में मंगे तो अगर आप स्पॉन्सर हैं तो आप सुनिए उन्हीं का रिकॉर्ड। उन्होंने कहा, और वो तस्वीरें हैं अखबारों में, कानपुर में गए जिनका आपने नाम लिया दोनों लोग। हालांकि गडकरी जी का मैं इसलिए भी थोड़ा बहुत सम्मान करता हूं,
मैं जानता हूं क्यों सम्मान करते हैं, मैं जानता हूं क्यों सम्मान करते हैं।
नहीं नहीं, मैं इसलिए सम्मान करता हूं कि उत्तर प्रदेश का एक्सप्रेसवे देख करके आदरणीय गडकरी जी भी वहां एक्सप्रेसवे बना रहे हैं, तो हमारी नकल तो कर रहे हैं थोड़ा बहुत, इसलिए सम्मान करता हूं मैं। उन्होंने कहा कि इस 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 तारीख को गंगा का पानी पीने लायक हो जाएगा, ये स्टेटमेंट था। लेकिन जब मैंने उनकी तस्वीर देखी तो मुंह और नाक उन्होंने छिपाए हुए थे दोनों ने। तो सोचो क्या गंगा साफ हो गई? काली नदी में कितना साफ हो गई बताइए।
सर, आपकी सरकार थी तब कहां साफ हुई? अब आप सब कुछ जो भी उत्तर प्रदेश में खराब होता है आप बीजेपी के दरवाजे पर रखते हो।
देखिए देखिए देखिए, और मैं बता दूं, उसमें भी मैं बता दूं आपको, गोमती रिवर फ्रंट केवल वो रिवर फ्रंट नहीं था।
सरकारें आप और बसपा के ही रही ना।
गोमती रिवर फ्रंट में कोशिश की समाजवादी पार्टी ने करके दिखाया, एक भी नाला गंदा पानी का गोमती में नहीं जा सकता है, और वो हमने करके दिखाया। यही आपको करना पड़ेगा सभी नदियों में कि गंदा पानी नदियों में न जाए, और जब तक गंदा पानी जाएगा नदियां साफ नहीं हो सकती, चाहे वो फेज़ वन हो, चाहे फेज़ टू हो, चाहे फेज़ थ्री अभी लागू हो रहा है। और समाजवादी लोगों ने कम से कम लखनऊ में करके दिखाया कि गंदा पानी गोमती में नहीं जा सकता। लेकिन जिन्हें नदियों से कोई लगाव नहीं है, उन्होंने उस काम को केवल 900 मीटर जुड़ना था। पैरेलल ड्रेन्स बने हुए दोनों तरफ, पैरेलल ड्रेन्स में केवल नाले नहीं जोड़े, इसलिए कि लोग जान जाएंगे कि गोमती रिवर फ्रंट किसने बनाया। और हमारा केवल इतनी तकलीफ है, मुश्किल है कि हमारा रिवर फ्रंट देश के दूसरे रिवर फ्रंटों से बहुत सुंदर बना हुआ है। और नहीं मानते हैं आप, आप तो गए होंगे वहां भी, हम तो कहेंगे कि कभी हमारे यहां भी आइए लखनऊ में।
चलिए, ये गुजरात और उत्तर प्रदेश की लड़ाई नहीं, आपने इश, फिर से इशारों ही इशारों में साबरमती और गोमती का कंपैरिजन किया।
मैंने तो नहीं कहा, नहीं
गुजरात और उत्तर प्रदेश की लड़ाई इस चुनाव में तय है।
नहीं, लड़ाई नहीं है, लड़ाई नहीं है, आप गलत कह रहे हैं। भगवान कृष्ण उत्तर प्रदेश छोड़ करके द्वारिका चले गए थे, इस बार वहीं से आशीर्वाद मिल रहा है, द्वारिका से ही।
अरे वाह, अखिलेश यादव एक बिल्कुल नए अवतार में इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much ladies and gentleman.
Thank you so much. Absolutely.